कि दोस्तों नमस्कार आज फिर कहानी के साथ कहानी चोटी लेकिन सीख बढ़ी और सीख वह ही महान जो जीवन में उतर जाया और ग्ञान वही स्रिष्ट जिससे जीवन सबर जाए ऐसी जीवन को सवारने वाली कहानि एक मंदिर के सामने एक भीखारी मांगा करता था अब मंदिर का बहुत देर तक बैठा था कोई एक वेक्ति आया उसने दो रोटी उसके पात्र पे डाल दिये अब सुखी रोटी थी खाए तो कैसे खाए सुखी रोटी उसके भीतर जाती नहीं थी तो उसने विकल्प आसपास ढूंडने की कोशिस की थोड़ी प्रतिक्षा भी कि कोई और कुछ दे दे म उसके साथ ही कालो उसे कुछ भी भीक नहीं मिलता है तो वह दो रोटी को उठा कर अपने सारे पात्र अपने सारे जोले वगरे को उठा कर पास के एक रेस्टोरेंट वे जाता है जो धाबा होता है अब धाबा का मालिक ग्यानी बाबा ग्यानी बाबा बहुत चलाक व्यक्त हवा का भी पानी का भी ऑक्सिजन का भी हर एक चीज का वो दाम असूल कर ले इस तरह के ढाबा संचालक थे वे अब यह भिखारी उनके पास पहुंचता है और सब्जी की गुजारिस करता है कि थोड़ी से सब्जी मिल जाए तब यह ग्यानी बाबा क्रोध मर आकर एक तो भि खारी धोडि देर फस भाब के सामने प्रतिक्षा करता है कि शायर कोई दानविर सब्जी थोड़ी से सब्जी दे ले दे या बची-खुची किसी के में से मैं सब्जी ले लो लेकिन ऐसा होता नहीं है, अब सब्जियां बन रही होती है, हर तरह की सब्जी बन रही होती है, उसके खुजबू बाहर तक आती है, और धीरे से जाता है रसोई घर की तरफ और देखता है, तब महां देखता है कि सब्जियां बन रही होती है, उसके भाप निकल रही होती है तब यह सोचता है कि क्यों ना मैं अपनी रोटी को इस निकल रही भाप के उपर रख दूँ तो रोटी थोड़ी गिली भी हो जाएगी और साथ ही जो खाने की खुश्बू है जो सबजी की खुश्बू है वह रोटी पर आ जाएगी फिर मैं आराम से रोटी खा सकता हूँ यही सोच कर वह पास जाता है चुले के और भाप के उपर अपनी रोटी को रखने लगता है अब उसे ऐसा करते हुए ग्यानी बाबा यानि धाबा के जो संचालक हैं वो देख लेते हैं अब क्रोध में आकर करते हैं कि तुमने यह क्या कर रहे हैं तुम सब्जी चोरी कर रहे हो तब भिखारी कहता है कि नहीं मैं सब्जी चोरी नहीं कर रहा है मैं तो इस सब्जी पर भाप निकल रही है उसे अपने रोटी में ले रहा हो ताकि मैं खा सकूँ तब ग्यानी बा कि दिश्क में बाद्विवाद बढ़ जाता है अब उप गाउं मामले साधू बाबा अपने or चाहए करते थे बात इतनी बढ़ जाती है घ्यानी वाबा ऐसे मस नहीं होता है कि मुझे खुदू की कीमत चाहिए मतलब चाहिए अब बात पहुंचती है सबसे पहले साधु बाबा के पास में साधु बाबा के पास में पहुंची जाते हैं तो भिखारी सारा वृत्तान साधु बाबा को बताता है तब साधु बाबा भिखारी को अपने साथ अपने कुटिया के भीतर ले जाते हैं और कहते हैं कि तुम्हें ऐसा ऐसा करना है अब सारा कुछ समझा कर साधु बाबा भिखारी को कुछ सिक्के देते हैं अब सिक्के वह जो सिक्के दिये रहते हैं उसे अपने जेब पर भिखारी रख लेता है अब जब बाहर निकलते हैं तो भिखारी अपने जेब से सिक्के न कि आरे कुछ पैसे भी मुझे नहीं मिले दाम भी नहीं मिला तब कैसे अदा हो गई कीमत मेरी खुश्बू की साधू बाबा कहते हैं कि तुमने सबजी तो दी नहीं थी केवल खुश्बू ही दी थी तब हमने भी तुमको सिक्षों की खनक ही दे दी है, इसकी भी कीमत होती है, अब तुम भाप के बदले में, खुश्बू के बदले में तुम्हें सिक्कों की खनक ही मिलेगी, बोलो तो और दे दें, यह कहकर उसे वहाँ चुप करा कर, क्योंकि सारे गाओं के लोग भी रहते हैं और साधू बाबा का यहां नया कर खिलाते हैं, और साधू बाबा का बहुत बहुत धन्यवाद देते हुए भिखारी वहां से विदा होता है, दोस्तों कहानी छोटी सी है, लेकिन किसी भी समस्या का हल, अगर सही चतुराई रखी जाए, सही समझ रखी जाए, और सही समय पर सही निर्णाई लिये जाए, तो हमें हर समस्या का निदान मिल सकता है, साथी चालाक व्यक्तियों के साथ हमें ऐसा चालाकी ही हो जाती है, कहते हैं ना चोरी कधन मोरी में जाए, अर्थार गलत धंग से की हुई कमाई, गलत तरीके से ही जाती है, जिस तरह ग्यानी बाबा, अपने ग्यान के दंभ में र व्यौस्था में इस तरह के कुछ लोग होते हैं जिन्हें किवल लूटने से मतलब है एक परसंट, दो परसंट, पांच परसंट की लूट, सीधी लूट, भ्रषटाचार वाली लूट, हर तरह की लूट, ये मचाये रखते हैं, जरूरत है हमें एक भ्रषटाचार को करने वाला इंसान बनने की अक्सर हमारा काम हो जाये बोलकर हम भ्रष्टाचार को सपोर्ट देते हैं और इस व्योस्था पर फस जाते हैं जरूरत है एक नर्णे लेने की ना तुम्हें भ्रष्टाचार करूंगा ना तुम्हें भ्रष्टाचारियों को ही आगे बढ़ने होते हैं जो दूसरों लोगों को किवाल लूटना चाहते हैं में इनसे भी बचना होगा साथ ही जब समस्या आए समस्या का निप्टारा सही समझ के साथ सही बुद्धी के साथ सही विवेक के साथ हमें करना नहीं तो यह ज्यानी बाबा जैसे लोग एक भिखारी तक को लूट खाएं